राधे राधे, जय श्री कृष्णा। आज मैं आपको मंगला गौरी व्रत कथा सुनाने जा रही हूँ। कहानी सुनने से पहले अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में बेल ज़रूर प्रेस करें ताकि मेरे आगे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। और अगर आपको कहानी अच्छी लगे तो कमेंट बॉक्स में जय हो मंगला गौरी की ज़रूर लिखें। धन्यवाद। कहानी इस प्रकार है। एक बार एक गांव में एक साहूकार पति पत्नी थे। भगवान का दिया उनके पास सब कुछ था, लेकिन शादी के पाँच छः वर्ष बाद भी उन्हें औलाद सुख नहीं मिला। तब एक दिन साहूकार की बुआ उनके घर आई। जब बुआ ने देखा कि उसके भतीजे को कोई औलाद नहीं है तो उसने मंगला गौरी व्रत करने की सलाह दी। तब फिर सावन का महीना का पहला मंगलवार आया तो साहूकारनी ने मंगला गौरी व्रत का संकल्प लिया और पूरे विधि विधान से साहूकारनी मंगला गौरी व्रत करने लगी। इस तरह व्रत करते करते कई महीने बीत गए। तब एक दिन गौरी माँ ने साहूकार को स्वप्न में दर्शन देकर कहा कि हे साहूकार, मैं तेरी पत्नी के व्रत से खुश हूँ, मांगो तुम्हें क्या चाहिए। तब साहूकार ने पुत्र की कामना की। तब माँ गौरी ने साहूकार से कहा कि हे साहूकार, तुम अपनी पत्नी को एक आम उस पेड़ का लाकर दो जिस पेड़ के चबूतरे पर गणेश भगवान की प्रतिमा विराजमान हो। तब दूसरे दिन साहूकार ने अपने स्वप्न वाली बात अपनी पत्नी को बताई। अब साहूकार ऐसे आम का पेड़ ढूंढने लगा जिस पेड़ के चबूतरे के नीचे गणेश जी की प्रतिमा विराजमान होवे। काफ़ी खोजबीन करने के बाद साहूकार को एक स्थान मिला जिस आम के पेड़ के चबूतरे के नीचे गणेश भगवान की एक बहुत प्राचीन प्रतिमा विराजमान थी। उस पेड़ पर बहुत आम थे, लेकिन बहुत ऊंचे थे। तब साहूकार ने पत्थर मारकर आम लेना चाहा। तब एक पत्थर गणेश जी की प्रतिमा को लग जाती है। तभी वहाँ आकाशवाणी होती है। गणेश भगवान ने कहा कि अरे मूर्ख, तू अपने लालच के कारण मुझे पत्थर मार रहा है। जा, जिस कारण तू आम ले जा रहा है, तुझे बच्चा तो होगा, लेकिन 20 वर्ष की आयु में उसे सर्पदंश से तुम्हारे पुत्र की मृत्यु हो जाएगी। साहूकार ने बहुत विनती की, परंतु कुछ फल नहीं मिला। साहूकार उदास मन से एक आम ले जाकर अपनी पत्नी को दे देता है, लेकिन वो आकाशवाणी वाली बात अपनी पत्नी को नहीं बताता। साहूकारनी को नवे महीने में सुंदर पुत्र पैदा हुआ। साहूकार को उससे ना खुशी हुई न दुख हुआ। बच्चा बड़ा हुआ तब साहूकार के काम में हाथ बटाने लगा। तब एक बार दोनों पिता पुत्र व्यापार के काम से दूसरे गांव में गए हुए थे। काम खत्म करके दोनों पिता पुत्र एक पेड़ के नीचे नदी के किनारे खाना खा रहे थे। तभी वहां दो लड़कियां नदी पर पानी भरने आई। एक का नाम कमला और दूसरी का विमला था। कमला ने विमला से कहा कि विमला, मैंने सावन के मंगलवार से मंगला गौरी व्रत किया है। मेरी माँ कह रही थी कि मंगला गौरी व्रत करने से जल्दी शादी होती है, साथ ही सुहाग भी अखंड रहता है। पिता पुत्र उन दोनों लड़कियों की बातें सुन रहे थे। साहूकार ने मन ही मन निश्चय किया कि अगर मैं अपने लड़के की शादी कमला से करवा दूं तो मेरे बेटे की उम्र बढ़ जाएगी। तब दोनों पिता पुत्र कमला के पीछे पीछे उनके घर पर गए। भगवान की कृपा से कमला का परिवार भी उन्हीं की जाति के निकले। तब साहूकार ने अपने पुत्र का रिश्ता कमला से करने का प्रस्ताव रखा। तब कमला के माता पिता को रिश्ता मंजूर हो गया और धूमधाम से साहूकार ने अपने पुत्र की शादी कर दी। शादी का कुछ समय तो अच्छे से निकल गया। तब एक रात्रि को माँ गौरी ने कमला को स्वप्न में दर्शन देकर कहा, हे पुत्री, मैं तेरे व्रत से खुश हूँ। मैं तुझे वरदान देना चाहती हूँ। कल रात्रि को एक सर्प तेरे पति को डसने आएगा। तुम पहले से ही उसके लिए एक दूध का कटोरा भर के रख देना, साथ ही एक खाली मटकी भी रखना। जब सर्प दूध पिएगा तो उसे नींद आ जाएगी। तुम उस सर्प को मटके में रखकर ढक्कन लगा देना और कपड़े से मुंह बांध देना और रात्रि को ही जंगल में ले जाकर छोड़ देना। जब तक यह काम पूरा नहीं हो जाए तुम घर में किसी से इसका जिक्र मत करना। कमला बड़ी होशियार और समझदार थी। उसने घर में यह बात किसी को नहीं कही। दूसरे दिन रात्रि में जब सब सो गए तो उसने एक कटोरे में दूध रखा और एक खाली मटकी, ढक्कन और कपड़ा पहले से ही रख लिया। अर्धरात्रि को सर्प आया। दूध पीते ही उसे नींद आ गई। कमला ने सर्प को पकड़कर मटके में रखा, ढक्कन लगा दिया और मटके का मुंह कपड़े से बांध दिया और रात्रि में ही मटके को ले जाकर जंगल में छोड़ दिया और घर आकर सो गई। दूसरे दिन उसने इस बात का जिक्र अपने पति व सास ससुर को बताया। साहूकार ने अपनी बहू को दूधो नहाओ पूतो फलों का आशीर्वाद दिया। उस दिन साहूकार ने अपनी पत्नी व बेटे को 20 साल पहले वाली बात बताई। उस दिन साहूकार को कमला से अपने पुत्र का विवाह करने वाला फैसला बहुत भला लगा। तो हे माँ गौरी, जैसे आपने साहूकार की बहू का सुहाग अखंड किया, अमर किया, वैसे सबका करना, कहने वाले का, सुनने वाले का और हुकारा भरने वाले का। घटती हो तो पूरी हो, पूरी हो तो परवान चढ़े, भूले बिसरे नाम तेरे भंडार में भरे। तो आज मैंने आपको मंगला गौरी व्रत कथा सुनाई। अगर आपको यह पसंद आती है तो अपने दोस्तों और रिश्तेदारों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करके पुण्य कमाएं। धन्यवाद।